नमस्कार दोस्तों आपका हमारे चैनल में स्वागत है जानिए मई मेने के तीस तिवहार और उनके सूब महरत दोस्तों समय अपनी गती के साथ आगे बढ़ता जा रहा है और वर्स 2022 भी अब अपने पाचवे मेने में आप पहुंचा है तो आईए जानते हैं इन तिवहारों के महत्व और सूब महरत के बारे में एक मई मजदूर दिवस महराष्ट गुजरात स्थापना दिवस दो मई मासिक कार्ति गई दूज के दिन चंदर दर्सन होगा और इसी दिन सूमबार का ब्रत रखा जाएगा तीन मई रमजान मातंगी जैनती अक्षय तिर्तिया रोहिनी ब्रत और परसुराम जैनती रहेगी अंतराष्टिय प्रेश्ट स्वतंतरता दिवस भी इस दिन रहेगा चार मई को वरत चतूर्थी विनायक चतूर्थी का ब्रत रखा जाएगा च्छे मई सुर्दास जैनती संकराचारे जैनती रामानू जैनती सकंद सष्टी मनाया जाएगी आठ मई भानू सप्तमी और गंगा सप्तमी रहेगी विस्वर रेड क्रोस दिवस भी इस दिन मनाया जाएगा नो मई को बगला मुखी जैनती रहेगी मासिक अश्टमी यानि की दुर्गाश्टमी का ब्रत भी इसी दिन रखा जाएगा 10 मई सिता नौ में जान की जैनती रहेगी संत भूरा भगत की जैनती इसी दिन रहेगी 12 मई बैसाग सुकल पक्ष की मोहिनी एकादसी रहेगी 13 मई परसुराम द्वादसी और प्रदोस ब्रत रहेगा 14 माई नर्सिंग जैन्ती रहेगी इस दिन नर्सिंग चतूर्दसी ब्रत रखा जाएगा 15 माई को ब्रिसव संक्रांती जत्य ब्रत कुरुम जैन्ती और पुर्णिमा ब्रत रहेगा केवट जैन्ती भी इस दिन रहेगी 16 मही बुद्पुनिमा रहेगी यानि की गौतम बुद्ध की जैनती रहेगी और गुरु गोरकनात प्रकटोस्वा भी इस दिर रहेगा 17 मही मीना समाज मंदीर नारत जैनती मनाय जाएगी 19 मही गणेश चतूरती ब्रत रहेगा 22 मही राजाराम मोहन रहे जैनती और मासिक कालाश्ट में ब्रत रहेगा 26 मही अचला या अपरा एकदसी का ब्रत रखा जाएगा 27 मही प्रदोस ब्रत 28 मही सिव चतूरती ब्रत या मासिक सिवरात्री इस दिन रहेगी 30 माई को बटसावित्री ब्रद सुमवती अमावस्या और सनी जैन्ती मनाई जाएगी 31 माई को चंद्रदर्सन दुरुम पान निसेत तिथी भी इस दिन रहेगी मैमा के सुमोहरत विवा के सुमोहरत रहेंगे 2 से 4 फिनो से 20 चौबिस से 26 और 31 माई को इसके बाद मुंडन सुमोहरत 6, 18 और 26 माई को ग्रे आरम सुमोहरत रहेंगे 11, 12 और 13 माई को ग्रिय प्रवे सुमोहरत 11, 12 और 26 माई नामकरण 11, 12, 16, 25 और 26 माई को अन्न प्रासन रहेगा 6, 13, 20, 25 और 27 माई को उपनयन 5, 6, 13, 20 माई को दोस्तों इस प्रकार और भी रोचक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को लाइक सेर वर सब्सक्राइब करें हमारे चैनल में विजट करने के लिए धन्यवाद